कि वो इस बात इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेस के लिए क्या कुछ निकाल कर लेकर आए हैं जो आ सकता है बजट से। बताएँ प्रकाश।
देखिए, अब से कुछ देर बाद सरकार बजट पेश करने वाली है और सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर पे अपना फोकस बढ़ा सकती है। मौजूदा चुनौतीपूर्ण वैश्विक परिस्थितियों के बीच कैपेक्स ड्रिवन इकोनॉमिक ग्रोथ जो है सरकार के एजेंडे में रहने वाला है और उससे संबंधित बड़े अनाउंसमेंट जो है हम देख सकते हैं। सूत्र हमें बता रहे हैं कि जो ओवरऑल कैपिटल एक्सपेंडिचर टारगेट है उसमें 25 परसेंट तक की बढ़ोतरी जो है वो सरकार कर सकती है। पिछले तीन साल के दौरान कैपिटल एक्सपेंडिचर में करीब 123 परसेंट की बढ़ोतरी जो है वो हुई है। इसके अलावा सूत्र हमें इस बात की भी जानकारी दे रहे हैं कि पीएम Gati Shakti Master Plan और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में सरकार बजटरी एलोकेशन बढ़ा सकती है। अगर आप पीएम Gati Shakti Master Plan की बात करें तो बजटरी एलोकेशन में 50 परसेंट तक की बढ़ोतरी हो सकती है। पिछले साल सरकार ने इसके लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन जो है वो किया था। इस स्कीम के तहत अगर आप देखें तो तमाम ऐसे जो ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि काफ़ी अहम प्रोजेक्ट्स हैं उसकी पहचान हो गई है और अब सरकार का फोकस ये है कि इसको जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट किया जाए। रेलवे से जुड़े प्रोजेक्ट्स हैं, रोड्स एंड हाईवे से संबंधित प्रोजेक्ट्स हैं, इसके अलावा पोर्ट्स एंड एयरपोर्ट से संबंधित प्रोजेक्ट्स हैं जिसको सरकार प्राथमिकता दे सकती है। सूत्र हमें इस बात की भी जानकारी दे रहे हैं कि हाई स्पीड और सेमी हाई स्पीड ट्रेन जो है अतिरिक्त पैसेंजर फैसिलिटीज़ के साथ उसकी घोषणा बजट में की जा सकती है। इसके अलावा गति शक्ति कार्गो ट्रेन की भी घोषणा की जा सकती है ताकि जो लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें और मजबूती प्रदान की जाए। जल जीवन मिशन जिसके जरिए सरकार 2024 तक हर घर में नल के जरिए साफ पानी पहुंचाना चाहती है, उसके लिए बजटरी एलोकेशन में 25 परसेंट की बढ़ोतरी की जा सकती है। इंफ्रा ट्रांसमिशन सेक्टर की अगर आप बात करें तो इसके लिए भी आ, कुछ बड़े अनाउंसमेंट सरकार कर सकती है। सबसे अहम तो ये होगा कि 2030 तक 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी की इवैक्यूएशन के लिए जो फ्यूचर इन्वेस्टमेंट प्लान किया होगा उसका रोड मैप पेश किया जा सकता है। इसके अलावा लद्दाख हरियाणा ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट्स जो है उसकी घोषणा की जा सकती है और उसके लिए सरकार करीब पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन कर सकती है।